नमस्कार, स्वागत है आपका oman news hindi में एक बार फिर से। भारत में ओमिक्रॉन के जो कंफर्म केस हैं वो लगातार मिलते जा रहे हैं। राजस्थान की बात करें, महाराष्ट्र की बात करें, कर्नाटका, दिल्ली, गुजरात, इन सभी स्टेट को मिलाकर 21 नए कोविड केस दर्ज हुए हैं, यानी कि ओमिक्रॉन केस की पुष्टि इन सभी राज्यों में हुई है, जिसमें सबसे ज्यादा राजस्थान में 9 केस सामने आए हैं और उसके दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र। और सभी यात्रियों की जो ट्रेवल हिस्ट्री है वो साउथ अफ्रीका के रीजन से आने वाले देशों के साथ है। देखिए, भारत सरकार ने ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए नए-नए गाइडलाइन जारी किए हैं। कुछ देशों को हाई रिस्क कंट्री में रखा, यानी कि यहां से यदि कोई व्यक्ति भारत आता है, वो चाहे भारतीय निवासी क्यों ना हो या फिर टूरिस्ट हो, उनको इस एहतियात उपाय का पालन करना होगा कि यहां पर पहुंचने के बाद उनको एयरपोर्ट पे ही आरटीपीसीआर टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। 14 दिनों का उनको होम क्वारंटीन रखना होगा और उसमें भी उनको भारत सरकार के जो अधिकारी हैं वो लगातार इनको फॉलो करेंगे। लेकिन एयरपोर्ट के जो आप हालात देखेंगे तो आप अपना माथा पकड़ लेंगे। देखिए, भारत सरकार ये पूरी कोशिश कर रही है कि भारत में नया वायरस न फैले, लेकिन एयरपोर्ट की तस्वीरें कुछ और ही बयां कर रही हैं। देखिए, एयरपोर्ट पे जिस तरह से कई सारे हाई रिस्क कंट्री से जो फ्लाइटें आ रही हैं, जो टूरिस्ट आ रहे हैं, जो भारतवासी आ रहे हैं, वहां पर अव्यवस्था का शिकार हो रहे हैं, क्योंकि ये तो गवर्नमेंट को पहले से पता है कि किस टाइम पे, किस डेट पे, कौन सी फ्लाइट से कितने यात्री इस एयरपोर्ट पे आएंगे। तो क्या इनको हैंडल करने के लिए ज़्यादा काउंटर नहीं बनाने चाहिए? वहां पे सोशल डिस्टेंसिंग से संबंधित जो गाइडलाइंस है, जो नियम कानून है, इसको पालन कराने के लिए अधिकारी तैनात नहीं किए जाने चाहिए। भारत के स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय ने पिछले 24 घंटों का आंकड़ा जारी करते हुए बताया है कि भारत में 6,822 नए कोविड मामले सामने आए हैं, जो कि पिछले पाँच दिनों का सबसे न्यूनतम आंकड़ा है, यानी कि इतने कम केस आज से पाँच दिन पहले हुआ करते थे। और रिकवरी भी 10,000 के करीब हुई है, लेकिन मृत्यु दर एक दिन में 220 लोगों की मृत्यु कोविड 19 की वजह से हुई है। और इस समय भारत में जो एक्टिव केस हैं वो पंचानवे हजार चौदह ही बचे हैं। और देखिए, Ministry of health ने कहा है कि भारत में वैक्सीनेटेड लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। एक सौ अट्ठाईस दशमलव सात छह करोड़ लोग पूरी तरह से वैक्सीन लगवा चुके हैं। ओमान के कोविड 19 मामलों की बात करें तो अभी तक ओमिक्रॉन का कोई भी वायरस ओमान में नहीं पहुंच पाया है, जो कि काफी अच्छी बात है, क्योंकि सुप्रीम कमेटी जिन देशों से उसको लगेगा कि इस देश से हमारे देश के लोगों को संक्रमण का खतरा है, उस देश पर प्रतिबंध लगाने में एक सेकंड की भी देरी नहीं करेगी, वो चाहे भारत ही क्यों ना हो। लेकिन अभी तक इस तरह की कोई न्यूज नहीं आई है। हालांकि जो साउथ अफ्रीका कंट्री के जो रीजन वाले देश हैं, वहां के देशों पर प्रतिबंध ओमानी सरकार ने लगाया हुआ है। और ओमान के स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे के अंदर 9 नए कोविड मामले दर्ज किए गए हैं ओमान में। ओमान में लगातार जो रिकवरी रेट है वो बढ़ रही है। 8 लोग पिछले 24 घंटे के अंदर रिकवर हुए हैं और ओमान में दर्ज कुल कोविड संख्या तीन लाख चार हजार छह सौ बारह हो गई है। मरने वालों का कुल आंकड़ा चार हजार एक सौ तेरह पे रुका हुआ है। देखिए, हॉस्पिटल में एडमिट होने वाले कुल रोगियों की संख्या दो है और दोनों ही रोगी आईसीयू में एडमिट है। पिछले 24 घंटे के अंदर एक व्यक्ति को हॉस्पिटल में एडमिट कराने की आवश्यकता पड़ी। फीफा वर्ल्ड कप 2022 के लिए ओमान की टीम ने क्वालिफाई कर लिया है। जी हां, अपने ग्रुप ए के फाइनल राउंड के मुकाबले में ओमान की टीम ने बहुत ही शानदार प्रदर्शन करते हुए अपने विपक्षी टीम को तीन शून्य से हराकर फीफा वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर लिया है। ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए भारतीय सरकार ने एयरलाइंस के लिए भी अलग-अलग स्पेशल ऑपरेशन प्रोसीजर जारी किए हैं और यदि कोई एयरलाइन इन ऑपरेशन प्रोसीजर को उल्लंघन करती है, इसको नहीं मानती है, तो उसके लिए जो गवर्नमेंट है उनके ऊपर कार्रवाई करती है। और ऐसा ही एक कार्रवाई हुआ है एतिहाद एयरवेज के ऊपर, जिन्होंने कोविड नाइन्टीन के नए स्ट्रेन को लेकर जो गाइडलाइन है उसका उल्लंघन किया है और जिसके लिए भारत सरकार ने उनको कारण बताओ नोटिस जारी किया है। देखिए, भारत आने के लिए सबसे इस समय जरूरी जो डॉक्यूमेंट है वो है कि आप स्व घोषणा प्रमाण पत्र को जरूर भरें, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को जरूर फिलअप करें, बहत्तर घंटों के अंदर आरटीपीसीआर टेस्ट करवाएं और यदि आप हाई रिस्क कंट्री से भारत आ रहे हैं तो ऐसे में आपको भारत पहुंचने के बाद से फिर से एक और आरटीपीसीआर टेस्ट कंडक्ट करना होगा। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस दो दिनों की आधिकारिक यात्रा के लिए ओमान पहुंच चुके हैं और इनका जोरदार स्वागत किया गया है। दोनों देशों के लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए ओमान और सऊदी अरब एक दूसरे के साथ जो निवेश है, जो व्यापारिक संबंध है या फिर भाईचारा है, उसको अलग ऊंचाइयों तक ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ओमान और सऊदी के बीच में जो व्यापारिक संबंधों को और ज्यादा बढ़ाने की कोशिश दोनों सल्तनतों के द्वारा हो रही है और तेरह एमओयू पे साइन किया गया, यानी कि तेरह नए प्रोजेक्ट्स ओमान और सऊदी मिलकर के लगाएंगे ओमान में, और जिससे दोनों देशों की जो अर्थव्यवस्थाएं हैं, दोनों देशों का जो विजन है उसको अचीव करने में इन प्रोजेक्ट्स का बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। रॉयल ओमान पुलिस इस समय अपने सबसे बड़े चैलेंजिंग फेज से गुजर रही है। जी हां, ओमान को सबसे बड़ा इस समय जो प्रॉब्लम सामने दिख रहा है वो है अवैध रूप से ड्रग्स की तस्करी। लगातार ओमान में जो ड्रग्स पेडलर हैं वो पकड़े जाते हैं, लेकिन फिर भी ये जो प्रक्रिया है वो नहीं रुकने का नाम लेती है। दक्षिण अल बतीना गवर्नमेंट से फिर से तटरक्षक पुलिस ने दो एशियाई लोगों को गिरफ्तार किया है। वो समुद्र के रास्ते ओमान में 60 किलोग्राम से अधिक जो क्रिस्टल ड्रग है वो अवैध रूप से तस्करी करने की कोशिश कर रहे थे। इन लोगों को गिरफ्तार करके सभी ड्रग्स को जब्त कर लिया गया है और इनके खिलाफ कानूनी प्रक्रियाएं पूरी की जा रही हैं।